स्पेंड कर देते हैं, क्योंकि मुठबाजी का एक्चुअल में एंड क्या है? तुमने दो घंटा बहनचोद तुमने दिन का दे दिया एक चुतियाबी चीज़ में, इसका एंड था कि तुम्हारे हाथ में कुछ निकल गया और फिर बैठ के हाथ धो रहे हो, उसके बाद वो जो भी किया था तुमने दो घंटे पहले, तुम्हें उसका पाँच परसेंट भी फर्क नहीं पड़ता। तुम्हें उससे कुछ सीखने को मिला, तुम्हें उससे कुछ भी नहीं मिला, और तुम्हें कुछ लेना देना भी नहीं है उसके बाद। क्या मिला उस चीज़ से? उस चीज़ की औकात उतनी रखो जितनी है। और मेरे भाई क्या हाल चाल, कैसी हो बहन? आज हम बात करने वाले हैं porn habits के बारे में। अपनी जो भी करंट porn habits आपकी चल रही है उनको कैसे रिमूव करें। कोई भी आपकी अगर आपकी प्रॉब्लम है, जैसे ये प्रॉब्लम आई है इंस्टाग्राम से, आप इंस्टाग्राम पे जाओ, अपनी प्रॉब्लम भेजो, मैं वीडियो बनाऊंगा। दूसरी चीज़, किताब ज़रूर खरीदो, the rudest book ever, किताब लिखी है मैंने, आप खरीद सकते हो उसको फ्लिपकार्ट पे या फिर अमेजोन पे। अब हम बात करें porn habits के बारे में जल्दी से। किसी भी हैबिट को ब्रेक करने के लिए पहले आपको ये चीज़ समझनी है कि उस हैबिट का नेचर क्या है, तुम्हारी हैबिट का एग्जैक्ट डिटेल्स क्या है। आप किसी ना किसी तरह के पैटर्न को फॉलो कर रहे हो। हो सकता है पैटर्न ये हो कि भैया तुम सुबह उठते हो तब you you know बैठ के अपनी मोटर चालू कर देते हो, या फिर सोने से पहले, या फिर बीच में शायद तुम शावर ले रहे हो तब, या फिर जब तुम पढ़ाई करने जा रहे हो अपने डेस्क से बैठते हो और तब। कोई ना कोई हो सकता है तुम्हारे दिमाग में तुम्हें एक चीज़ सिंपल से नोटिस करना पड़ेगा। एक हफ्ते में या दो हफ्ते का अगर सिंपल तुम डेटा देखो तुम्हें मिलेगा, हाँ there are certain times जहाँ पे स्पेशली तुम रोक नहीं पाते हो अपने आप को और तुम वो चीज़ करने लग जाते हो, और उसका एक पैटर्न है, daily टाइम से भी हो सकता है वो रिलेटेड हो, या फिर हो सकता है एक्टिविटी से रिलेटेड हो। इसे कहते हैं आपका वो ट्रिगर है। जब आप उस जगह पे होते हो, उस स्पेस में होते हो, उस एनवायरनमेंट में होते हो, उस टाइम पे होते हो, या उस एक्टिविटी को कर रहे होते हो, तो वो एक ट्रिगर एक्ट होता है और आपका सेट हो गया है हैबिट में कि उस मोमेंट में आप सोचते हो हाँ आज का भैया चलो कर दें बैठ के, you know आज की भी एंट्री। सेकेंड स्टेप आपको क्या करना है, आपको ये डिटेल्स में आपको अपने आप को उस एनवायरनमेंट से बिट्रे करना है, उस routine से बिट्रे करना है, वो जो आपकी हैबिट बन गई उससे बिट्रे करना है। तो छोटा सा एग्जांपल क्या हो गया, let's say सोने से पहले, ठीक है, सोने से पहले तुम फोन लेके जाते हो और तुम हिलाते हो बैठ के, तुम्हारा खड़ा हो जाता है, फिर तुम्हारे दिमाग में घुसा हुआ है कि सोने से पहले आए हैं तो फोन उठा के हाँ एक पर्टिकुलर साइट है या फिर एक पर्टिकुलर फोरम है या फिर पर्टिकुलर कोई सब रेडिट है या फिर कुछ भी है, तुम्हें जाना ही जाना है उसके अंदर। तो तुम्हें यहां पे देखना है तुम ये daily काम करते आ रहे हो, I am pretty sure तुम ऑलरेडी फ्रस्ट्रेटेड भी हो, तुम्हें कोई मन नहीं कर रहा, तुम्हारे कोई मजा नहीं आता, तुम एक तरह से आदत के आदत से मजबूर होकर कर रहे हो, कुछ भी नया प्लेजर नहीं रह गया उस वक्त। हो सकता है तुम इस आदत के चक्कर में जो थक गए हो तुम अब और ज्यादा एक्सट्रीम चीजें देखते हो, ये भी पॉसिबल है, because भाई सेम चीज पे रोज रोज बैठ के देख के तुम्हें वो स्टिमुलेशन मिलने वाला नहीं है, अब तुम और एक्सट्रीम जा रहे हो, और खराब देखें, और कुछ फक्ड अप देखें, ठीक है।
तो तुम्हें उससे निकलना है। तो एक चीज़ क्या कर सकते हो, छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। सोने से पहले फ़ोन नहीं लेके जा रहे, अपने रूम में जो भी है फ़ोन अपने पास नहीं रखना, ठीक है। या फिर अगर तुम्हें पता है मैं सोता दो बजे हूँ लेकिन बेड पे मैं एक बजे चला जाता हूँ और एक से दो घंटा, एक से दो बजे तक जितना भी एक घंटा हो गया उसमें मैं यही करता हूँ, तो बेड पे जाओ ही दो बजे, जब तुम्हें पता है कि हाँ अब मेरे को नींद आने वाली है, अब मैं नहीं करूँगा, फ़ोन छोड़ दो। Let's say भैया आप सुबह उठ के, आपको पता है मैं आलस में उठता हूँ और बेड में पड़ा रहता हूँ तीस चालीस मिनट और कुछ नहीं, बस बैठा हूँ और मॉर्निंग वुड तो है ही, तो भैया टाइम आ गया। फिर मॉर्निंग वुड ना भी है तो हम ज़बरदस्ती रगड़ने बैठ जाएंगे, करते हैं कितने लौंडे, राइट? या फिर ज़बरदस्ती करना ही करना है क्योंकि अगेन पैटर्न बैठा हुआ है। आपको क्या करना है उस मोमेंट में, आपको तुरंत बेड से निकल जाना है। आपको क्या करना है उस बेड में, अगर आपके बगल में फ़ोन पड़ा है तो उठाओ, कोई भक्ति सुनने लग जाओ गाना। आपको क्या करना है, भक्ति नहीं सुन रहे, बैठ के कोई बढ़िया सा इंटरव्यू सुनने लग जाओ, पॉडकास्ट सुनने लग जाओ, कोई कोई ऐसा देखने लग जाओ जो आपका मूड शिफ्ट कर दे वहां से। और फिर आप देखते देखते थोड़ा सा स्टिमुलेट हो रहे हो तो आप बेड से निकल सकते हो और आपने उस दिन का पैटर्न ब्रेक कर दिया। आपको ऐसे स्टार्ट करना है, you have to break the pattern, you have to betray the moment. तब एक नई अपॉर्चुनिटी स्टार्ट होती है, फिर एक नई हैबिट बिल्डिंग का इजाद होता है। यानी कि तुम अगर उस दिन से तुम अगर रोज ये काम करने लग जा रहे हो तो तुम एक नई हैबिट स्टार्ट कर रहे हो धीरे धीरे धीरे, जो कि ओवरटेक कर लेगी, ओवरकम कर लेगी जो प्रीवियस हैबिट थी जिसकी वजह से तुम परेशान थे। ठीक है, पहला पॉइंट ये है। दूसरी चीज, इसको करने के लिए तुम्हें जेन्युइनली अपने मन में porn से प्रेम की बजाय नफरत करनी पड़ेगी। The reason why a lot of people are comfortably fine with watching porn is because तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे। You think ये सेक्सी चीज़ है और ये गंदी चीज़ है और मुझे इससे अपनी नज़र हटानी है, मन हटाना है, फिर मुझे इससे दूर हटना है। भागने की बजाय उसको कहो ये घटिया चीज़ है, मुझे नफरत है इस चीज़ से। ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि ऑब्जेक्टिवली ये ट्रू है। ऑब्जेक्टिवली आपको कोई भी आप अपना ख्याल रख सकते हो, क्योंकि ऑब्जेक्टिवली porn क्या है यहाँ पे हम डिबेट नहीं कर रहे। आप हिला रहे हो porn को देख के, तो सब्जेक्टिवली आप porn को पसंद करते हो, तो आपको ये पसंद करने वाली जो है विचारधारा है या जो भी फीलिंग है, इसको आप सब्जेक्टिवली चेंज करना है डिस्गस्ट में। वो आप कर सकते हो सिंपल सोचते हुए, भैया पहली चीज ये रियल नहीं है, फैक्ट। दूसरी चीज, आप क्या देख के हिला रहे हो, आपकी रियल लाइफ में क्या सिचुएशन चल रही है, आपकी रियल लाइफ में दूर you know आपको कुछ नहीं दिख रहा, ना होते हुए ना you know करते हुए, और आप पता नहीं क्या स्टैंडर्ड्स बिल्ड कर रहे हो, आप कौन सी फेटिशेज या फैंटेसीज को इजाद दे रहे हो, उनको खाना दे रहे हो और अपने अंदर ग्रो कर रहे हो, जो कि हो सकता है रियल लाइफ में कभी फुलफिल ना हो पाए। हो सकता है आप इसको देख देख के पता नहीं कितने डार्क होते जा रहे हो, आप औरतों को हो सकता है पता नहीं किस नजरिए से देखने लग जाओ, जो कि आप रियल लाइफ में एक्चुअल में पहले ऐसे नहीं थे, या फिर आप नहीं बनना चाहते। आपको हर तरह से देखना है इसको। मैं एक बात बताता हूँ, बहुत सारे लोग होंगे जो कि I am assuming nofap follow नहीं करते, which is a completely fine thing. But आपको एक चीज़ समझना है, दुनिया में जीरो और टेन के बीच में एक बहुत बढ़िया चीज़ होती है, balance. मैं नहीं कह रहा मुठ मारो ही मत, ठीक है। अगर आप थर्टी दिन तक का nofap करते हो वो भी बहुत हेल्थी है, क्योंकि एक तरह से आप फास्टिंग प्रैक्टिस कर रहे हो, आप एक हैबिट को ब्रेक कर रहे हो। nofap मैं कहूंगा थर्टी डेज के लिए सबको करना चाहिए अपनी लाइफ में, हर छह महीने में एक बार। जैसे नो नवंबर होता है ना, नो शेव नवंबर या अक्टूबर जो भी होता है, वैसे nofap आपको एक पूरा एक महीने का रखना चाहिए हमें। हर छह महीने में एक, आप चाहे जो भी आपकी हैबिट हो, थर्टी डेज के लिए नहीं करने वाला। और ये नहीं कि समाज में इसको घोषणा करनी है कि सारे मर्द ये प्रैक्टिस करें, तुम खुद से अपनी जिंदगी में भी वो चीज ला सकते हो, कर सकते हो ना भाई, कि भाई मैं तीस दिन तक अपनी खुद विलिंगनेस से, अपने खुद you know volition से ये डिसीजन ले रहा हूं कि भाई मैं नहीं लूंगा, थर्टी डेज के लिए मैं porn नहीं देखने वाला, थर्टी डेज के लिए मैं हिलाने वाला नहीं हूं। और जब वो चीज कर लो और तुम्हारे पास कंट्रोल आ जाए कि हाँ तुम अब किसी चीज के गुलाम नहीं हो, ठीक है, तब तुम अगर हफ्ते में दो बार हिला ले रहे हो, कुछ बुराई नहीं है उसमें, बायोलॉजिकली स्पीकिंग कुछ बुराई नहीं है। सूडो साइंस गई, लात मारो उसको फुटबॉल बना के। एक्चुअल बायोलॉजी के हिसाब से, अगर एक्चुअल ह्यूमन बायोलॉजी की बात कर रहा हूँ मैं, फिजियोलॉजी की बात कर रहा हूँ, आप अगर दो बार हिला रहे हो हफ्ते में कंट्रोल फैशन में, जब आपका मन करे, या ऐसा देखो मैं बताऊं, कभी भी किसी चीज को routine मत बनाओ कि मुझे दो बार हफ्ते में हिलाना हिलाना है। अगर आपका जेन्युइनली मन करे तो हिला लो, हो सकता है कुछ दिन हफ्ते में एक ही बार हो, कोई बुराई नहीं है। हो सकता है एक बार हफ्ते में या महीने में दो ही बार हो, महीने में दो बार है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप महीने में दो बार मैस्टरबेट कर ले रहे हो, कुछ नहीं जा रहा आपकी जिंदगी से, कुछ नहीं हो जाएगा। लेकिन वही इंसान अब इसको टेन पे ले जाओ, आप दिन में कैपेसिटी रखते हो तीन से पता नहीं कितनी बार मारने की। अब एक इंसान जो तीन बार मार रहा है दिन में या दो बार मार रहा है, वो हैबिट का गुलाम है, और वो एक्सट्रीम वे में जा जाके पता नहीं क्या क्या देख देख के, क्या क्या सोच सोच के, कौन से एक्सट्रीम्स में जा जाके तोड़ तोड़ के जितनी भी तुम्हारी नॉर्मल चीजें हैं, बंधन हैं, I would say standards होने चाहिए जिंदगी के, मॉरलिटी के या सिंपल ह्यूमन रिलेशनशिप्स के, जहां पे आप नहीं तोड़ते हो, तुम पता नहीं क्या क्या देख देख के जा जाके, क्योंकि तुम्हें दिन में दो बार करना है। सोचो कितने फक्ड अप तुम साइकोलॉजिकली अपने आप को पुश कर रहे हो तब। अब कौन नहीं होना चाहेगा इससे फ्री, इसलिए तुम्हें porn को डिस्गस्ट से देखना पड़ेगा। अपना दिमाग से देखो porn डिस्गस्टिंग है, porn को मैं टच करूंगा ही नहीं, हटाओ उसको अपनी जिंदगी से। लाइफ में कभी भी रिवर्स साइकोलॉजी मत खेलो अपने साथ, यानी कि मैं मैं मैस्टरबेट नहीं करूंगा, मैं मैस्टरबेट नहीं करूंगा, मैं मैस्टरबेट नहीं करूंगा। तुम जितना ज्यादा अपने आप को ना बोलोगे, हो सकता है उतना ही ज्यादा तुम्हारा हो जाए कि हाँ यार एक बार कर लेते हैं, यार रात को हो गई यार, शिट यार, इंस्ट्रक्ट मत करो, प्लान करो और स्ट्रैटेजाइज करो। तो पहला पॉइंट स्ट्रैटेजाइजिंग के अंदर आता है। आप चीज़ों के साथ, नेचर के साथ, उस एलिमेंट के साथ खेल रहे हो। उससे क्या होता है, आप उस routine में फाइट नहीं कर रहे हो बॉक्सिंग कि मैं नहीं करूंगा, लेकिन आप उस जगह पे बैठे हो, फोन आपके हाथ में, और let's say कोई फोटो आपने देख ली, अब आपके अंदर फीलिंग वही आ रही है, आप हार जाओगे, आप हार जाओगे। क्योंकि desire at the end of the day, जब बेसिक एक तुम्हारा इतने टाइम से वो चल रही है, तुम्हारी routine जो चल रहा है वो जीत जाएगा ना। मोमेंट ऑफ वीकनेस तुम्हारा एक सेकंड लगता है उसको आने में, एक मोमेंट ऑफ वीकनेस आया, वहीं हार गए तुम। चाहे तुम दस मिनट से कह रहे हो नहीं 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 नहीं, फिर उतारे यार, ऐसे नहीं करना तुम्हें, तुम्हें इक्वेशन चेंज करनी है। दूसरा, porn के प्रति डिस्गस्ट लाना है। तीसरा, इंस्टाग्राम तुम्हें अपना क्लीन करना है। मैं दस बार कह चुका हूँ, बीस बार कह चुका हूँ, पाँच सेकंड के लिए भैया उन जितनी भी देवियाँ जिनका एक्चुअल में पूरा पर्पस यही है कि आपको ऐस और अपने टिट्स दिखा लें और अपनी टांगें दिखा लें, अपनी शक्ल दिखा लें और हाईली फोटोशॉप पिक्चर दिखा लें और अपनी हाईली हाईली तुम्हारी फिल्टर्ड फोटोज दिखा लें और टेढ़े मेढ़े एंगल से खड़े हो के आपको दिखा दें, क्योंकि आपने हो सकता है लाइफ में कभी सेक्स किया नहीं है या फिर बहुत कम सेक्स किया है, फिर एक लड़की के साथ ही सेक्स किया है, तो आपको हो सकता है इतना ज़्यादा ह्यूमन बॉडी या फीमेल बॉडी के बारे में ना पता हो। आपकी हो सकता है बहुत ज़्यादा दोस्ती भी ना हो लड़कियों से जो आपको बता पाए ये सब चूतियापा है, चूती है, ये चूतिया बना रही तुझे। ये एक्चुअल में कोई भी लड़की कोई भी लड़की इस एंगल से कर करा के तुम्हें दिखवा सकती है, फिर इस इल्यूजन में रख सकती है कि हाँ ये ऐसी बॉडी जो कि तुमने कभी नॉर्मली लाइफ में देखी नहीं है। तो ये बात समझो कुछ। तो ऐसे लोगों को अनफॉलो मारो सीधे, क्योंकि ये ट्रिगर को तुम्हारे खाना दे रहे हैं मेरे भाई। इंस्टाग्राम हो चाहे टिकटॉक हो, चाहे तुम्हारा कोई फोरम हो, चाहे तुम्हारी कोई फैंटेसी हो, तुम्हें जब पता है ये चीजें डायरेक्ट खाना दे रही हैं तो इनसे दूर हटो। इनसे आपको प्यार की दोस्त रिश्ता या दोस्ती का रिश्ता भी नहीं रखना कि हाँ कभी कभी मिलने जा सकते हैं, नहीं दोस्त, दिमाग ही हटाओ। तुम्हारे पास चौबीस घंटे, एक बहुत दिल से मैं बात कहना चाहूंगा, जिंदगी में अगर टाइम को यूज करने लग जाओ पांच खूबसूरत जगहों पे, बहुत बढ़िया तरह से कल्टीवेट करोगे अपनी जिंदगी में, बहुत खूबसूरत बढ़िया इंसान भी मिलेगा तुम्हें in every way. At the end of the लोग सोचते हैं लड़कियां सिर्फ पैसे के पीछे भाग रही हैं इसलिए मुझे लड़की नहीं मिलती। दोस्त पैसा अगर पांच चीजें हैं ना तो उसमें से एक एलिमेंट है, स्ट्रॉन्ग एलिमेंट है, मैंने बात करी हुई वीडियो पे, लेकिन दोस्त आइडियली पैसे से जिंदगी नहीं चल जाती। जिंदगी भर तुम्हारे लिए थोड़ी पैसा वो खाएगी थोड़ी, वो ब्रेकफास्ट और लंच में रहेगी किसके साथ? तुम्हारे साथ। तुम्हारे अंदर क्या कैपेसिटी है इंसान को, कितने कल्टिवेटेड हो अपने दिमाग से, कितनी बढ़िया बातें करते हो, इंसान का मन करे कि यार मुझे मजा आता है इसके साथ रहने में। उस पर्सनालिटी को ग्रो करने के लिए आपको अपनी जिंदगी में जो आपके पास टाइम है पूरे दिन में, उसको खाना देना पड़ेगा। तुम्हें कुछ हॉबीज बिल्ड करनी पड़ेंगी। तुम्हें आइडियोलॉजी की सोचने के बजाय डेटा के बारे में सोचना चाहिए। यानी कि मैं नहीं कह रहा कि कई लोग होते हैं न्यूज़ बहुत पढ़ते हैं समझो, लेकिन वो पढ़ रहे हैं आइडियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से। मेरी आइडियोलॉजी ये कहती है तो मैं सारे न्यूज़ पढ़ूंगा जो इस आइडियोलॉजी को कंफर्म करेंगे। उसके बजाय पढ़ो, आओ देखें दुनिया में हो क्या रहा है, बाहर में गई सारी आइडियोलॉजीज, तब तुम अपना दिमाग खोल रहे हो तो तुम्हें डेटा दिख रहा है, and the data is making you think.
So this is second thing. Imagine करो भाई किसी इंसान से मिलते हो, तुम्हें कुछ बता रहा है और तुम्हारे पास इतना ज्यादा पहले तो डेटा है, प्लस तुम्हारे अंदर कैपेसिटी है of looking at the data and the data makes you think. Creative thinking कहते हैं इसको, क्रिटिकल थिंकिंग कहते हैं इसको। तो आपको भी कभी भी किसी भी कॉन्वर्सेशन में बोरिंग होने वाले हो ही नहीं, कभी नहीं हो सकते, क्योंकि you can think. सो जो भी तुम्हारे पास आ रहा है वो डेटा है और तुम उसको देख के नई कॉन्वर्सेशन से ईजाद कर सकते हो और जेन्युइन you know कहीं भी ले जा सकते हो। प्लस आपके पास एक रिजर्वॉयर रखा हुआ है डेटा का, आप उसको भी लाके कह सकते हो ये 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 और आओ तुम्हारे तुमसे बात करें। तो तुम्हें ये समझना है, अपनी पर्सनैलिटी को ग्रो करो, अपनी पर्सनैलिटी को खाना दो, अपने दिमाग को खाना दो जितना दे सकते हो दोस्त, रादर देन you know इतना कम टाइम है हमारे पास जिंदगी में यार, सोचना इस चीज़ के बारे में। और हम कितना ज़्यादा टाइम कितनी ज़्यादा बेवकूफ़ वाली चीज़ों में स्पेंड कर देते हैं, क्योंकि मुठबाजी का एक्चुअल में एंड क्या है? तुमने दो घंटा बहनचोद अपने दिन का दे दिया एक चुतियाबी चीज़ में, इसका एंड था कि तुम्हारे हाथ में कुछ निकल गया और फिर बैठ के हाथ धो रहे हो, उसके बाद वो जो भी किया था तुमने दो घंटे पहले, तुम्हें उसका पाँच परसेंट भी फर्क नहीं पड़ता। तुम्हें उससे कुछ सीखने को मिला, तुम्हें उससे कुछ भी नहीं मिला, और तुम्हें कुछ लेना देना भी नहीं है उसके बाद। क्या मिला उस चीज़ से? उस चीज़ की औकात उतनी रखो जितनी है, एट the end तुम्हारे हाथ में निकल जाएगा थोड़ा सा, that's it, इतनी ही औकात है उसकी। ये था उस चीज का। तो उस चीज को दो घंटे मत दो, कभी कभी मन करे पांच मिनट में निपटा दो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसको इतनी बड़ी चीज अपनी जिंदगी में ना बनाओ। और उसके लिए तुम्हें कुछ और चीजों को बहुत बड़ी चीज बनाना पड़ेगा ताकि तुम्हें एक अलग तरह का मेंटल स्टिमुलेशन मिले। जो सेक्सुअली तुम इस वक्त मेंटल स्टिमुलेशन दे रहे हो, पॉसिबली वही है तुम्हारी लाइफ में एक स्टिमुलेशन जिसके थ्रू तुम जीते हो और तुम्हें कुछ एक्साइटमेंट मिलती है, क्योंकि तुम अपने दिमाग के लिए कुछ नहीं कर रहे हो, तुम अपनी कल्टीवेशन के लिए कुछ नहीं कर रहे हो। तुम्हारी लाइफ में पूरे दिन में होता ही नहीं ऐसी चीज़ कि तुम कुछ पढ़ रहे हो या फिर कुछ चीज़, you know you are going through something and that makes you think wow क्या नई चीज़ सीखी मैंने, वाओ यार I must write it down, या ये चीज़ क्या होती है या वो चीज़ क्या होती है यार, इसको क्या पर्सपेक्टिव से शेयर किया। और daily थोड़ा सा कंज्यूम करो और उसको लिख लो जो सीखा। भाई ये ये जो काम कर रहा है इंसान, छह महीने बाद उससे बात कर लो फिर इस इंसान से, कौन इंप्रेस नहीं होगा उससे, कौन लड़की उससे लाइफ में सेट नहीं होना चाहेगी, क्योंकि भाई इससे बात करके मजा आता है। क्या knowledge इंसान की, कितनी ज़्यादा बढ़िया knowledge है, कितने बढ़िया तरह से सोचता है, कितनी बढ़िया तरह से बातें कर सकता है, कितना ज़्यादा अवेयर इंसान है। और आपकी सक्सेस पे भी वो इन टर्न हेल्प करेगा आपकी लाइफ में, क्योंकि आप अपनी जिंदगी के एक एक दो दो घंटे ही सिर्फ daily स्लो एंड स्टडी बढ़िया चीज़ों में पुट कर रहे हो। तो आप एक चीज़ देखो, आपका मूड क्या होगा सुबह उठ के। आप अपनी जिंदगी में भी देता हूँ यार, अपनी जिंदगी बेहतर करता हूँ, मैं इतनी सारी चीज़ों के बारे में जान रहा हूँ इस दुनिया के दुनिया में, तो तुम्हारा ये भी मन करेगा आओ दुनिया में खुद से भी तो अपनी नज़रों से देखूं उन चीज़ों को। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, अपनी ज़िंदगी बेहतर करनी पड़ेगी। आप कुछ you know कमाने पे फोकस करते हैं ताकि दुनिया में ट्रैवल कर पाऊँ। मैं वाइन का मैं सिंपल आर्टिकल्स में पढ़ रहा था दो तीन दिन पहले, पता है कुछ मुझे लेना देना नहीं है वाइन से, ना मेरे को कोई पीने का शौक है ना मुझे कुछ है, लेकिन मैं बस देख रहा हूँ बनती कैसे। फिर एक चीज़ आता है तुम्हें पता चलता है अच्छा पूरी पूरी यूनिवर्स है, इसमें कुछ लोग हैं जिनका एक्चुअल में यही एक let's say interest है।
टेस्ट करना वाइन को, फर्क डालना, रोजे होता है, रोजे में कितना परसेंटेज you know element डल रहा है एक चीज़ का दूसरी चीज़ का, उसके हिसाब से टेस्ट डिफ्रेंशिएट हो रहा है या डिफरेंस आ रहा है, और उसमें एक अलग वो है। तुम एक बात बता रहा हूँ यार, तुम्हें पता ही नहीं है कुछ चीज़ों के बारे में। तुम बैठ के यूट्यूब पे सिर्फ दो तीन लोगों के वीडियो सुन लेते हो जो कि सेम टॉपिक्स पे बार बार बात करते रहते हैं, कुछ भी प्रोफाउंड नहीं है, मेंटल भोसड़ी के मैस्टरबेशन करते रहते हो, और तुम कहते हो हाँ दिन निकल गया, मैं बड़ा वोक हो गया। अपनी जिंदगी में तुम इसलिए घंटा कुछ अप्लाई नहीं कर पाते क्योंकि तुम अपने लिए अपने हाथों से और अपने खुद के दिमाग से अपने आप को कल्टीवेट कर ही नहीं रहे हो। इंटेलेक्चुअल ग्रोथ और cultivation is completely reliant on your own willingness, your own will. तुम्हें खुद से करना पड़ेगा भाई। हम दूसरे लोग सिंपल पर्सपेक्टिव शेयर कर सकते हैं, लेकिन अगर तुम करंटली एक पर्सपेक्टिव लेके ही नहीं आ रहे हो टेबल पे, तो चार पर्सपेक्टिव तुम बोरो कर रहे हो, वो तुम्हारे नहीं है। वो बोरो करी हुई चीज का कोई पॉइंट नहीं बहनचोद जिंदगी में, क्योंकि तुम अभी तीन लोग, जैसे मैं एक बात कही मैंने, सदगुरु, shwetabh, संदीप माहेश्वरी, हमसे अगर तुम कोई डिबेट करने आ जाए तुम जीत ही नहीं पाओगे, क्योंकि तुम आ रहे हो जीरो लेके, तो मैं फाइव अगर लेके आ रहा हूं, मेरा फाइव लेफ्ट से गलत भी है, तुम्हारे पास लेकिन जीरो है, तुम्हारा फाइव सही हो जाएगा, क्योंकि at least five is something, और तुम्हारे पास उसको डिस्प्रूव करने के लिए कुछ है ही नहीं। तो तुम खुद भी अपने दिमाग को कैसे ग्रो कर सकते हो जब तुम्हारे पास चैलेंज करने के लिए होता है सामने वाले का थॉट, तुम्हारे पास प्री एग्जिस्टिंग knowledge है, तुम्हारे पास प्री एग्जिस्टिंग थॉट्स हैं जिनको तुम चैलेंज करते हो सामने वाले को लेकर कहते हो now I disagree, okay ये जो बात बोला ये अप्लाई होती है, I actually disagree because this practically works. तुम अपनी जिंदगी का इतना ज्यादा टाइम मुठबाजी चूतियापे में वेस्ट कर रहे हो, इंस्टाग्राम में चूतिया लोगों के बहन जो पोस्ट लाइक करने में वेस्ट कर रहे हो, दूसरे लोगों के बैठ के यूट्यूब पे उनके व्यूज बढ़ाने में वेस्ट कर रहे हो, और फिर कह रहे हो भैया पूरा दिन निकल गया अब आप मुठ मार लें, क्योंकि दिमाग ऑलरेडी डाउन है, सेंस ऑफ अचीवमेंट आ नहीं रहा, खुद से दिमाग में तुम्हें लग रहा है कि हाँ कुछ एक्साइटमेंट चाहिए, कुछ you know एक डोपामीन हिट चाहिए, because stress बढ़ रहा है, अंदर अंदर डिसअपॉइंटमेंट भी है, तो मुठबाजी कर ली, मुठबाजी करने के बाद लगा कि बहन चोद अब तो और ही जिंदगी झंड है, अब सो ही जाएं। ये है तुम्हारा routine दोस्त। और कुछ लोग जो बहुत ओवरवर्क कर रहे हैं उनको होता है कि भैया इतना ज्यादा काम कर लिया, अब स्ट्रेस आ गया, ये हो गया, अब मुठ मार के एक मोमेंट हमारा रिलैक्सेशन का दिन का वो हो गया मुठ मारना, वो दूसरी चीज हो गई। तो आपको दोनों को क्या करना है, अपनी लाइफ में balance लाना है मेरे भाई। जो ओवरवर्क कर रहा है उसको भी एक चीज रियलाइज करनी है, भैया पहले तो पैटर्न से ब्रेक करो, दूसरा ओवरवर्क करने से तुम सिर्फ एक साइड में अपनी जिंदगी को खाना दे रहे हो, हो सकता है तुम्हारी जिंदगी बहुत बढ़िया हो जाए, बट एज अ इंसान तुम अपने आप को क्या बेहतर कर रहे हो। भोसड़ी क्या हो सकता है I I am निकाल दो, आई I T निकाल दो, सब फोड़ दो, ठीक है, सब कुछ फोड़ दिया, जॉब लगी पता नहीं कितने लाख होगी, लेकिन तुमसे अगर कोई ढंग से बात करे तो तुम्हारे पास तुम्हारे पर्टिकुलर एरिया में बात करने के अलावा कुछ है ही नहीं। तुम ढंग से सोशली बात भी नहीं कर पाते लोगों से, तुम्हें फटती है लोगों से बात करने में।
तुम्हें कल्चर, वर्ल्ड, एक वर्ल्डली knowledge होती है, वर्ल्डली knowledge, उसमें तुम अभी अंडा हो तो फिर तुम बैठ अपने अंदर ही डरते रहते हो। तुम कहो भाई मैं दूसरे कंट्री नहीं जाना चाहता या मैं इतने लोगों से नहीं मिलना चाहता, और तुम फिर और उसमें तुम कह रहे हो कि भैया मैं लड़कियों से बात कर रहा हूँ तो लड़कियां मुझसे पट नहीं रही, अरे मैं तो इतना ज़्यादा पैसा कमाता हूँ तब भी क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि भाई पर्सनैलिटी नाम की भी एक चीज़ होती है, वो बहुत बड़ी चीज़ है। समझो उस चीज़ को। पैसा आपकी फाउंडेशन है, लेकिन फाउंडेशन, अगर तुम एक रॉकेट हो, रॉकेट शिप के लिए फ्यूल चाहिए ना, फाउंडेशन चाहिए, लेकिन <laughs> सिर्फ फ्यूल से रॉकेट थोड़ी। एरोडायनामिक्स नाम की भी चीज़ होती है, फिजिक्स नाम की भी चीज़ होती है, बहुत ज़्यादा दूसरे प्रिंसिपल्स भी है ना जो अप्लाई करते हैं, जो कि एक एक्चुअल सक्सेसफुल लॉन्च में रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो तुम्हारा स्ट्रक्चर क्या है, तुम कैसे शेप्ड हो, तुम्हारा वेट क्या है, बॉडी वेट की बात नहीं कर रहा, knowledge का वेट। हर चीज़ को मेटाफोरिकली देखो, तुम कितना प्रिपेयर्ड हो। पैसा भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि फ्यूल से ही उड़ने के लिए। चलो ठीक है, फ्यूल है तुम्हारे पास, फ्यूल से थोड़ी कि रॉकेट उड़ जाएगा तुम्हारा। ओवरऑल ऑल राउंड कल्टीवेशन दोस्त, और ये चीज़ों पे फोकस करो। जब आपका दिमाग स्टिमुलेट होगा, जब आपका दिमाग खुद कहेगा वाओ मज़ा आ रहा है जिंदगी में जीने में, मज़ा आ रहा है क्योंकि एज अ ह्यूमन बीइंग मैं ग्रो कर रहा हूँ, एज एन इंटेलेक्चुअल मैं ग्रो कर रहा हूँ। इंटेलेक्चुअल क्या भाड़ में, ह्यूमन बीइंग ही वर्ड अच्छा है। As a person I am growing, I am finding so many new things about life. दुनिया में कितने लोग कहते हैं हमें पता ही नहीं हमें क्या करें, हम बोर। अरे तुमने जब तुम्हारे अंदर चेष्टा ही नहीं है, तुम्हारे अंदर विलिंगनेस ही नहीं है, तुम्हारे अंदर कोई जीरो परसेंट एफर्ट है तुम्हारी लाइफ में दूसरी चीज़ों को सर्च करने का, गूगल करके जानने का, आर्टिकल्स पढ़ने का, इनिशिएटिव लेने का कि मैं जानूं, तो तुम्हें क्या लगता है कि इंसान वीडियो में बैठ के तुम्हें सब रट के बता दे, है ना? खुद से अंडे हैं भाई। कोई इंसान आके पूरी जिंदगी के सारे टूल्स एंड किट में भर के लेके आ जाए और हमारे लिए बना के हमारे सामने पेश कर दे कि भैया ये लो, इस दरवाजे से निकल जाओ तुम्हें सब मिल जाएगा। घंटा कुछ नहीं होने वाला। तुम भोसड़ी के मेंटल मैस्टरबेशन कर रहे हो। दूसरी चीज, एक ये तुम्हारी porn हैबिट है, वो उसका बहुत बड़ा बाय प्रोडक्ट, ये porn हैबिट है बाय प्रोडक्ट तुम्हारी जिंदगी में कुछ ना करने का। तुम एक लेथार्जिक लाइफ अगर जी रहे हो तब। दूसरा फ्यूल में वाली जिंदगी है, फ्यूल भरे पड़े हो लेकिन पर्सनैलिटी ग्रो नहीं कर रहा है। समझो यार, ठीक है।